Hello guys, once again welcome back to my channel Messy paper by KS। तो गाइस आफ्टर फ्यू डेज एक बार फिर से मैं आपके साथ एक नए कंटेंट के साथ जुड़ी हूँ और बता दूँ कि जो आज का कंटेंट है वो printmaking से रिलेटेड है, ठीक है। अगर आप मेरा प्रीवियस वीडियो देखें, जो वीडियो इस वीडियो के पहले, वैसे मैं उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी, क्योंकि ये दोनों वीडियोस जो आज का वीडियो बन रहा है और जो इसके प्रीवियस वीडियो है, दोनों दो पार्ट में वीडियो है जो printmaking से रिलेटेड है, तो दोनों ही वीडियो देखिएगा। अगर आप लोगों ने प्रीवियस वीडियो नहीं देखा है तो ज़रूर जाके देखिएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक डाला हुआ है, ठीक है। सबसे पहले क्योंकि दोनों ही देखना ज़रूरी है, क्योंकि ये पूरा एक कंप्लीट वीडियो है जो दो पार्ट में डिवाइड है और printmaking से है। थोड़ा सा उसके बारे में बता दूं जो मैंने प्रीवियस वीडियो में बनाया था, कि जैसे कि बताया था कि printmaking में बहुत सारी अलग अलग मीडिया होते हैं काम करने के, like wood cut, etching, lino cut, ठीक है, drypoint. तो मैंने drypoint के बारे में बताया था कि प्रोसेस क्या होते हैं drypoint के, ठीक है, कैसे किया जाता है काम, टूल्स कौन से यूज़ होते हैं, paper कौन से यूज़ होते हैं, तो सारी चीज़ों का मटेरियल दिखाया था बाकायदा, आपको बताया था कि कैसे कटिंग करनी है, कटिंग करते हुए भी दिखाया था। तो वो सारी चीज़ें, तमाम चीज़ें बताई थी मैंने। और साथ ही कहा था कि जब इसका प्रिंट लूँगी तो एज अ विजुअल प्रैक्टिकल मैं आपको प्रिंट भी दिखाऊंगी कि प्रिंट लिया कैसे जाता है। और ये कहा था कि जो इसका प्रिंट है वो आप नॉर्मली मैं कॉलेज में जाके लूँगी, ठीक है, तो कॉलेज में जाके लूँगी तो मैं विजुअल दिखाऊंगी। तो फाइनली मैंने प्रिंट ले लिया है कॉलेज जाके, क्योंकि वो मेरा सेशनल वर्क था, तो हाँ मैं कॉलेज जाके प्रिंट लेती। तो फाइनली मैंने कॉलेज में जाके प्रिंट ले लिया है और उस पर वीडियो भी बनाया है कि कैसे मैंने प्रिंट लिया है, क्या प्रोसेस है, उसका भी एक अलग प्रोसेस होता है प्रिंट लेने का, तो वो आज की वीडियो में आपको देखने को मिलेगा। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि स्टार्टिंग टू एंड तक वीडियो को अच्छे से देखें, तभी आपको समझ में आया कि हाँ क्या क्या चीज़ें, क्या क्या प्रोसेस होती है, और अच्छे से देखें, एज अ tutorial है ये, तो अच्छे से देखें। तो चलिए, I hope आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। और प्लीज़ अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए, क्योंकि आप लोगों का सपोर्ट मिलता है तो मुझे भी अच्छा लगता है कि हाँ मैं जो कंटेंट आप लोग के लिए लाती हूँ, आप लोग को पसंद आती है वो कंटेंट, तो इसलिए अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए फटाफट फिर स्टार्ट करते हैं। तो गाइज़ प्रोसेस का शुरुआत कुछ इस तरीके से है कि यहाँ पे सबसे पहले आपको एक प्लेन सरफेस पे इंक को निकाल लेना है। यहाँ पे मैं जो सरफेस का यूज़ कर रही हूँ वो शीशा है, ठीक है। शीशे पे मैंने इंक को निकाल लिया, या तो आप शीशा यूज़ कर सकते हैं या तो कोई प्लेन सरफेस लाइक वुड भी यूज़ कर सकते हैं। उस पर आपको इंक को निकाल लेना है और उसमें 2 से 4 बूंद लिनसीड ऑयल को मिला लेना है और उसके बाद इसे मिक्स करते रहना है। यहाँ पे जो मिक्स कर रही हूँ वो मैं नाइफ़ की सहायता से कर रही हूँ, इसे नाइफ़ या स्पेचुला दोनों कह सकते हैं, ठीक है। उसकी सहायता से आपको लगभग कम से कम 3 से 4 मिनट तक मिक्स करते रहना है। इससे क्या होगा कि जो आपका इंक है वो बहुत स्मूथ हो जाएगा और जब आप प्रिंट लोगे इंक को लगा के प्रिंट लोगे तो आपका प्रिंट ज़्यादा अच्छा आएगा। तो इसीलिए आपको थोड़ी देर तक इसे मिक्स करते रहना। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैं यहाँ पे इंक को गिरा गिरा के ऐसे देख रही हूँ। उससे क्या होगा कि अगर आपका इंक स्मूथली गिर रहा है तो समझिए आपका इंक अच्छे से मिक्स हो गया है, ठीक है। तो इसी तरह आपको थोड़ी देर तक इंक को लगातार मिक्स करते रहना है ताकि आपका इंक बहुत अच्छे से स्मूथ हो जाए। Then इसके बाद जो प्रोसेस होगा उसमें आपको करना है कि यहाँ पे आप जो drypoint का प्रोसेस होता है, यहाँ पे आपको अपने थंब से इंक लेना है और drypoint जो प्रोसेस है उस पर इंक लगाना है। और यहाँ पे एक और बात मैं बता दूँ कि जो जिस पे मैं इंक लगा रही हूँ इस प्रोसेस को drypoint कहते हैं, लेकिन जो ये वाइट कलर की जो सीट है इसको एक्रेलिक सीट कहते हैं, ठीक है। जो मैंने प्रीवियस वीडियो में नहीं बता पाई थी, प्रीवियस वीडियो में बताया था कि इसे drypoint कहते हैं, लेकिन नहीं, क्योंकि मैं भी फर्स्ट टाइम करी थी तो मुझे अच्छे से आइडिया, मुझे जब मैं इंक लेने गई तब मुझे पता चला कि हाँ इस प्रोसेस को drypoint कहते हैं, लेकिन जो ये शीट है इसे एक्रेलिक सीट कहते हैं। तो जब आप मार्केट में जाएंगे तो आप एक्रेलिक शीट मांगिएगा तो आपको ऐसी सीट वाइट कलर की मिलेगी। हाँ, लेकिन जो पूरे प्रोसेस है ये printmaking के अंतर्गत आते हैं और इसे drypoint process कहते हैं। और आपको थंब के सहायता से जहां आपने कटिंग किया है वहां पे आपको अच्छे से इंक भर लेना है, ताकि क्या होगा कि जो कटिंग है उसके अंदर आपका इंक अच्छे से चला जाएगा और उसी का आपका फिर प्रिंट आएगा। तो इसीलिए जहाँ जहाँ कट किया है आपने वहीं वहीं पे आप अच्छे से इंक को लगा दें हर जगह पे। और आप देख सकते हैं जैसे बड बना है तो मैंने सिर्फ बड के जगह पे मैंने वहाँ पे इंक रखा है, तो वैसे ही आपको थंब की सहायता से हर जगह इंक रख लेना है जहाँ जहाँ आपने कट किया है। तो फिलहाल मैं सब जगह इंक रख लूँगी। Then इसके बाद जो प्रोसेस यूज़ होगा उसके बाद आपको क्या करना है कि ऐसे पेपर की सहायता से, पेपर या तो आप ट्रेसिंग पेपर भी ले सकते हैं, ठीक है। ट्रेसिंग पेपर यूज़ कीजिएगा तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, लेकिन यहाँ पे मैं पेपर फ़िलहाल यूज़ कर रही हूँ। पेपर की सहायता से आपको अच्छे से इसे साफ़ करना है, फिर साफ़ करना है। और ये साफ़ करने के दौरान क्या होगा कि जो आपका कटिंग पार्ट है उसमें तो इंक जा चुका है, जो कटिंग पार्ट नहीं है उसका भी प्रिंट आ जाएगा जब आप प्रिंट लेने जाओगे। तो इसीलिए उसका प्रिंट ना आए, सिर्फ कटिंग पार्ट का प्रिंट आए। इसीलिए क्या करते हैं कि उसको पेपर से अच्छे से साफ़ करते हैं कि जहाँ पे कटिंग ना हो, जहाँ पे कटिंग नहीं किया गया है उस सतह का वो सतह अच्छे से साफ़ हो जाए। तो इसीलिए तब तक साफ़ करते रहना जब तक आपका अच्छे से हर जगह पे क्लीन ना हो जाए। तो यहाँ पे मैं बार बार अलग अलग पेपर का यूज़ करके पेपर यहाँ पे छोटे छोटे टुकड़ों में मैंने पेपर कट कर लिया है। ऐसे आपको भी छोटे छोटे टुकड़े में पेपर कट कर लेना है। और यहाँ पे मैं फिर से बोल दूँ कि आप ट्रेसिंग पेपर यूज़ करें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, ठीक है। तो अच्छे से पेपर अच्छे से कट कर लिया। उसके बाद मैं यहाँ पे अच्छे से इसको साफ़ करके, जैसे कि देख रहे हैं आप, अच्छे से साफ़ करना है फिर। और फाइनली जो बड है अलग अलग जो दिख भी रहा है, जहाँ कटिंग है वहाँ पे इंक जा चुका है और जहाँ पे कटिंग नहीं है वहाँ पे आप देख सकते हो कि एकदम वाइट वाइट सरफेस दिख भी रहा है। तो इस तरीके से आपको अच्छे से हर जगह साफ़ कर लेना है।
Then इसके बाद जो प्रोसेस होगा उसके बाद क्या करना है कि जिस सीट पे आप प्रिंट लेंगे उस शीट को क्या करना है, पानी में भिगो देना है। अभी आपको देखने को भी मिलेगा कि मैंने वो शीट पानी में अच्छे से भिगोया है, तो थोड़ा वेट करें, अभी आपको देखने को मिलेगा। तो ठीक है, यहाँ पे देख रहे हैं आप कि मैंने फाइनली पानी में पानी में भिगो दिया है शीट को। और जो ये शीट यूज़ कर रही हूँ मैं, ये फेब्रियानो शीट है। चाहे तो आप कॉटेज शीट भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन फेब्रियानो शीट ज़्यादा अच्छा माना जाता है, तो मैं यहाँ पे फेब्रियानो शीट ही यूज़ कर रही हूँ। कम से कम आपको 1 मिनट तक ये शीट को भीगने छोड़ देना है पानी में, और नॉर्मल वाटर में आप नॉर्मल वाटर में पानी में डाल दीजिए, ऐसा इसका कोई अलग से पानी नहीं आता, ऐसा मत सोचिएगा। पानी में भिंगाने के बाद इसको किसी न्यूज़पेपर में या कोई प्लेन लंबे से पेपर में रख देना है, और इसको अच्छे से, ताकि इसलिए कि जो आपका पेपर में जो पानी है वो ये न्यूज़पेपर अच्छे से एब्जॉर्ब कर ले और ये ड्राई हो जाए। और ड्राई होने के लिए आपको 2 से 3 मिनट तक छोड़ देना है, ताकि ये अच्छे से आपका जो पेपर है उस पानी को, पेपर का जो पानी है वो न्यूज़पेपर एब्जॉर्ब कर ले और आपका पेपर ड्राई हो जाए। Then उसके बाद ही आप प्रिंट ले सकते हैं। ठीक है, तो ये प्रोसेस होता है इसमें। तो ज़रूर पानी में डायरेक्ट प्रिंट मत लीजिएगा, पानी में ज़रूर भिगो दीजिएगा। जिस पे भी आप, या तो आप कॉटेज पे ले रहे हैं तो कॉटेज को भी भिगो दीजिएगा, या तो आप फेब्रियानो शीट पे ले रहे हैं तो उसको भी भिगो दीजिएगा। आप देख सकते हैं कि मेरा पेपर ड्राई हो चुका है एंड अब मैं आ गई हूँ प्रिंट लेने के लिए। ठीक है, जो मशीन से मैंने बताया था कि मैं कॉलेज में प्रिंट लूँगी, तो फाइनली मैं मशीन से प्रिंट ले रही हूँ। और यहाँ पे जो मशीन है वहाँ पे मैंने drypoint रख दिया है एंड इसके ऊपर जो शीट मैंने भिगोई थी वो शीट को मैं अच्छे से इसके ऊपर रख दूँगी ताकि इसी पे प्रिंट आएगा। तो आप देख सकते हैं कि अच्छे से यहाँ पे मैंने शीट रख दिया है और इसके ऊपर न्यूज़पेपर रख दिया है एंड then ये कपड़ा रखा है इसको, ये मोटा सा शीट ही होता है जो मशीन का एक पार्ट है। ठीक है, तो इसे इसके ऊपर से रखना है और फिर इसके रखने के बाद फिर इसे चलाना है मशीन को। तो आप देख सकते हैं कि मशीन को कैसे चलाया जा रहा है। जो इसका चक्का है, जो रोल है, उसको अच्छे से हाथ से मोड़ना है। Then क्या होगा कि जो दबाव पड़ेगा उससे क्या होगा कि आपके पेपर पे प्रिंट आ जाएगा। तो आपको दोनों डायरेक्शन में चलाना है मशीन को, और मशीन चलाने के बाद आप देख सकते हैं कि प्रिंट अब आ चुका है मेरे पेपर पे। तो देखिए जैसे ही हटेगा आपको प्रिंट देखने को मिलेगा। तो देख सकते हैं कि आप फाइनली drypoint का प्रिंट पेपर पे छप चुका है और यही है कि थोड़ा लाइट वे में छपा है, तो इसी को मैंने अगेन प्रिंट लिया था। Then जो आप अभी रिजल्ट देखेंगे कि हाँ ये डार्क वे में आया है। जो अभी प्रिंट है ये सेकेंड प्रिंट है।
तो गाइज़ आपने देखा कि जो मैंने फर्स्ट अटेम्प्ट में प्रिंट लिया था वो पूरी तरह अच्छा नहीं आ पाया था। जो प्रिंट लिया था मैंने वो और डार्क में जाना चाहिए था और मेरा लाइट वे में आ गया था, जिसकी वजह से मैंने अगेन सेम प्रोसेस यूज़ करके वैसे ही थंब से इंक लगाना है, जितना भी मैंने प्रोसेस यूज़ किया उसको फिर से टिश्यू पेपर या पेपर से उसको साफ़ करना है, फिर पेपर को भिंगाना, फिर अगेन प्रिंट लेना। तो मैंने अगेन प्रिंट लिया, तब जाके सेकंड अटेम्प्ट में प्रिंट अच्छा आया था। तो यहाँ पे कहने का ये मतलब है कि जब आप फर्स्ट अटेम्प्ट में, जब आप printmaking में काम करते हैं, ठीक है, तो ज़रूरी नहीं है कि फर्स्ट अटेम्प्ट में आपका प्रिंट अच्छा आ जाए। मतलब बहुत कम ही ऐसे केसेस होती है, बहुत कम ऐसे लोग हैं जो बहुत ही एक्सपीरियंसफुल है, उन्हीं का फर्स्ट अटेम्प्ट में प्रिंट अच्छा आता है। जो एक ही मीडिया पे या फिर बहुत बार काम कर चुके हैं तो उन्हें आइडिया हो जाता है कि हाँ कैसे करना है, क्या करना है। जैसे कि मैंने तो पहली बार drypoint process use किया था फर्स्ट टाइम, तो मुझे तो इसमें सीखने को भी मिला और फिर बहुत सारी चीज़ें जानने को भी मिला कि हाँ कैसे क्या करते हैं। इसी तरह होता है क्या कि आप करते करते एक्सपर्ट हो जाते हो, तो हाँ उस केस में क्या होता है कि आपका फर्स्ट अटेम्प्ट में अच्छा आ जाए। लेकिन नॉर्मली क्या ज़्यादातर केस ऐसे होते हैं कि फर्स्ट अटेम्प्ट में प्रिंट अच्छे नहीं आते, आपको 2 से 3 बार प्रिंट लेने ही लेने पड़ेंगे, ठीक है, तब जाके आपका प्रिंट अच्छा आएगा। तो I hope guys आज का जो वीडियो है आपको पसंद आया हो, और प्लीज़ पसंद आया तो एक लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा, बेल आइकन को क्लिक कर दीजिएगा ताकि आपको मेरे वीडियोस के सारे नोटिफिकेशन बैक टू बैक मिलते रहें। तो मिलती हूँ मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, अपना ख्याल रखें, नमस्ते।